हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है नॉलेज ऑल अबाउट के इस वीडियो में। मैं हूं श्रवण पटवा। आज हम सभी जानेंगे एसएससी का ऑनलाइन फार्म Mobile और Computer से कैसे भरते हैं। एसएससी के अंतर्गत होने वाली भर्ती MTS, JHT, CHSL, CGL, CPO, SI, GD constable, LDC, DEO, JSA, stenography group C and D इत्यादि के लिए रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको आवेदन करना होता है, जिसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन के बाद करना होता है। जो लोग एसएससी का रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं वो मेरे एसएससी रजिस्ट्रेशन वाले वीडियो को देख लें, और जो लोग रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं वो मैं उन सभी को अप्लाई कैसे करना है Mobile के Mobile और पीसी के माध्यम से मैं आगे बताने वाला हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और आपको मैं बताने वाला हूं टिप्स एंड ट्रिक्स। अपने Mobile और Computer के ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको गूगल के सर्च बॉक्स में एसएससी टाइप करना है। एसएससी टाइप करने के बाद आपको S S C dot N I C dot in का इंटरफेस जो है दिखाई देगा। यहाँ पे साइट, उस साइट पे क्लिक करना है। साइट पे क्लिक करने के बाद एसएससी के आप होम पेज पे आ जाएंगे, जिसमें आपको राइट हैंड साइड में लॉगिन का इंटरफेस दिखाई देगा। उसमें आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और रजिस्ट्रेशन के समय जो आपने पासवर्ड बनाया हो और इस कैप्चर कोड को डालने के बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। एक बात और बता दूं, जो लोग अपना एसएससी रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं और वे अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो वे अपना फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करके अपना पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पे आपका जो है सारी भर्ती दिखाई पड़ेगी। आप अभी अभी जो है CHSL का दिखाई दे रहा है, combined higher secondary school secondary दस प्लस दो लेवल एग्जामिनेशन का। इसका एप्लीकेशन डेट जो है छः ग्यारह दो हज़ार बीस से शुरू हुआ था। एप्लीकेशन इन डेट पंद्रह बारह दो हज़ार बीस तक है। तो इसमें आपको अप्लाई करने के लिए मैं बता रहा हूँ।
दोस्तों इसमें आप देख सकते हैं कि अप्लाई, प्रिंट, डाउनलोड, ऑफलाइन इस टाइप का बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। इसमें आपको अप्लाई बटन पर क्लिक करना है। अप्लाई बटन पर क्लिक करने के बाद आपको जो है, जो आप रजिस्ट्रेशन के समय आपका जो बेसिक डिटेल्स थे, बेसिक डिटेल्स थे उन सभी आपको पुनः दिखाई देंगे। उन सभी को आप केयरफुली चेक कर लीजिए, सही है। उसके बाद आपको फार्म को सबमिट करना होता है। इसमें सिर्फ उसी भाग को भरना होता है जिस भाग में आपका इस टाइप का दिखाई पड़ेगा। इस टाइप वाला जो चौदह नंबर वाले जो है मेट्रिकुलेशन का 2010, ये देखिए यहाँ पे रेड कलर पे क्रॉस का साइन बन रहा है, इसको नहीं भरना होता है। इस प्रकार का सबसे पहले एग्जाम सेंटर आपको भरना होता है। एग्ज़ाम सेंटर एग्ज़ाम सेंटर भरने के बाद आपको मीडियम ऑफ टाइपिंग टेस्ट किस आपको हिंदी में देना है या इंग्लिश में देना है, उसका आपको चयन करना है। दूसरी चीज़ यहाँ आप देखें सत्रह नंबर पे देखते हैं वेदर बारहवीं standard pass in science stream with mathematics. यदि आपका इस टाइप का है तो आप नो या यस पे क्लिक करें, यदि नहीं है तो नो पे क्लिक करें, यदि है तो यस पे क्लिक करें। साथ ही क्या आप सर्विसमैन हैं, यस या नो पे क्लिक करें। उसके बाद जो है आपका इस प्रकार ड्रैग करते जाएं। Seeking age relaxation, age relaxation आपको चाहिए तो नो या यस पे क्लिक करें। यदि यस पे क्लिक करते हैं तो आपका यहाँ पे कास्ट के हिसाब से कौन सा है, एस टी एस सी, वो क्लिक करना है। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपका कितना है उसका आपको चयन करना है। यहाँ पे इसका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन दस प्लस दो है तो आप दस प्लस दो दो भी चयन कर सकते हैं। इंटरमीडिएट हायर सेकेंडरी स्कूल इस प्रकार। और इस प्रकार आप बारहवीं का यहाँ पे आपको डिटेल्स भरना होता है। यदि आप पास हैं तो पास और अपीयरिंग है तो अपीयरिंग, यदि आप अपीयरिंग वाले हैं तो उस पर क्लिक करें। उसके बाद जो है आपको पासिंग ईयर डिसेबल मिलेगा। साथ ही आपको किस बोर्ड से हैं, स्टेट आपको यहाँ पे दिखाई देगा और स्टेट के बाद आपको जो है नेम ऑफ बोर्ड, किस बोर्ड से है, स्टेट के हिसाब से यहाँ पे बोर्ड आपको दिखाई देगा। रोल नंबर डिसेबल हो जाएगा। यदि आप पास आउट हैं तो पास आउट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कौन से ईयर में पास है, कौन सा स्टेट है आपका और कौन सा बोर्ड है उसका चयन करना होता है। और साथ ही आपको रोल नंबर, रोल नंबर के साथ ही परसेंटेज भी चयन करना होता है। और यहाँ पे do you have and क्या आप अपना पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं तो यस या नो पे क्लिक करें। इस प्रकार एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं वाले भाग passed, passing year, state, name of university, roll number, percentage भरने के बाद आपको do you have personal no पे क्लिक, नो या यस पे क्लिक करें। उसके बाद आपको फोटोग्राफी एंड सिग्नेचर का भाग दिखाई देगा। इसमें आपके फ़ोटो का साइज 20 के बी से 50 के बी का होना चाहिए और जे पी ई जी और जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। साथ ही सिग्नेचर का आपका बीस, दस से 20 के बी का होना चाहिए, ये भी जे पी जी और जे पी ई जी और जे पी जी में होना चाहिए। और साथ ही 27 नंबर पे आप देख सकते हैं, देख सकते हैं कि date of which photography has been taken, आपका फोटोग्राफी जो है फ़ोटो किस डेट को खिंचाया हुआ है। यहाँ पे फ़ोटो वाले भाग में इस तरह से आपको फ़ोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। साथ ही date which photography has been taken, किस डेट को फ़ोटो खिंचाया है ये आपको भरना है। बहुत से ऐसे छात्र हैं जो, जो यहाँ डेट, डेट के जगह पे अपना नाम प्रिंट करा के उसको अपलोड कर देते हैं, तो कृपया ऐसा ना करें, आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। यहाँ पे डेट बोला गया है, date of which photography has been taken. साथ ही 28 नंबर पे देख सकते हैं कि whether are the date mention at the serial number 27 is clearly printed on the photography. क्या आपके फ़ोटो पे डेट मेंशन है जिस डेट को आपका फोटोग्राफी हुआ है, तो नो या यस पे क्लिक करना है। तो इस पर यस क्लिक करना है क्योंकि 4/12/2020 को फ़ोटो खिंचाया है और 4/12/2020 को मैंने यहाँ डेट फिलअप कर दिया, तो यस पे क्लिक करें। साथ ही यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन मैसेज दिखाई देगा, उस पर I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद आपको एक यहाँ कैप्चर कोड दिखाई देगा, उस पर क्लिक करके प्रीव्यू बटन पे क्लिक करना है। प्रीव्यू बटन पे क्लिक करने के बाद एडिट बाय मॉडिफाई का ऑप्शन आ रहा है। यदि आपको लगता है कि मेरा, मेरे द्वारा भरा, भरा हुआ जानकारी कोई गलत है तो एडिट बाय मॉडिफाई पे क्लिक करके कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे फाइनल, यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करके सबमिट करें। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार का एक अलर्ट मैसेज शो करेगा, do can not edit after final. यदि आप इसे सबमिट कर देते हैं तो आपका जो है details carefully click on the not, मतलब उसके बाद जो है एडिट नहीं होगा। जो एडिट करना है त्रुटि आपको लगता है तो एडिट बाय मॉडिफाई पे क्लिक करें, अन्यथा सब सही लगता है तो ओके बटन पे क्लिक कर दें फाइनल सबमिशन के लिए। तो इस प्रकार मैं ओके बटन पे क्लिक कर रहा हूँ।
ओके बटन पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का मैसेज शो करेगा, application form is provisional accepted. यहाँ पे ओके करें या प्रिंट बटन, यहाँ पे प्रिंट बटन पे क्लिक करके आप अपने एप्लीकेशन का प्रिंट आउट सुरक्षित रख लें। दोस्तों इस प्रकार प्रिंट बटन पे क्लिक करने के बाद आपका इस प्रकार का प्रिंट ऑप्शन दिखाई, इसमें आप देख सकते हैं कि फीस पेमेंट अमाउंट, ये ट्रांजैक्शन इनका एसटी कैटेगरी था इसलिए यहाँ पे फीस कुछ नहीं लगा है, यहाँ पे एक्सेप्टेड है, एग्जाम रिलेटेड। इस तरह आप इसे प्रिंट आउट करके अपने पास सुरक्षित रख लें। प्रिंट आउट को सुरक्षित रखने के बाद आप अपने प्रोफाइल के एप्लीकेशन हिस्ट्री पर जाकर यह देख लें कि आपका आपका एप्लीकेशन पूर्ण रूप से भरा गया है या नहीं। ये यहाँ देखिए registration number, post, roll number अभी नहीं दिखाएगा, एग्जाम यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे दिख शो कर रहा है, यानी कि आपका फॉर्म भरा चुका है। साथ ही मैं आपको एप्ली लेटेस्ट नोटिफिकेशन के साथ यह बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप आप अपने आवेदन किए हुए फॉर्म को यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं और पेमेंट पे क्लिक करके आप अपने पेमेंट के स्टेटस के बारे में जानकारी सकते हैं। You are exempted from fees payment, ये देखिए यहाँ पे इनका फीस माफ़ है। साथ ही एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करके अपने एप्लीकेशन स्टेटस की जानकारी भी देख सकते हैं। Application status combined higher secondary, ये देखिए यहाँ पे provisional accepted, photo and signature accepted, सभी एक्सेप्टेड है। फीस के लिए फीस एक्सेप्टेड है, प्रोविजनल एक्सेप्टेड। क्लोज बटन पे क्लिक कर लें। तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फॉर्म भरने से संबंधित और अप्लाई करने से संबंधित किसी भी प्रकार का दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, मैं आपका पूरी हेल्प करूंगा। दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं ऐसे ही हर छोटी मोटी जानकारी, टिप्स और ट्रिक्स आपको प्रदान करता रहूँगा, ताकि आप खुद से आत्मनिर्भर होकर अपना फॉर्म खुद से भर लें। कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, आपको सारी जानकारी मेरे चैनल पे मिलेगी। Thanks for watching, धन्यवाद। दोस्तों इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको Mobile से अप्लाई करने के लिए आपको Mobile के ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ तीन डॉट दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा।
इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, जिसमें आपको डेस्कटॉप साइट को इनेबल करना है। इनेबल करने के बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा मोबाइल का, जिसमें आपको लॉगिन का पेज दिखाई देगा। इसमें आपको पेज को मोबाइल में जूम कर लेना है। जूम करने के बाद जो है आपको बड़े-बड़े अक्षरों में दिखाई देगा। स्टार्टिंग टाइम जो है छोटा-छोटा दिखता है, जूम करने के बाद बड़ा-बड़ा दिखाई देता है। तो इस प्रकार इसमें लॉगिन करके आप आसानी से मोबाइल से भी एसएससी के लिए एसएससी के लिए आवेदन कर सकते हैं फॉर्म के लिए। और thanks for watching, धन्यवाद।